हेई welcome बैक टो आर चैनल दोस्तो अच्के इस वीदियो में सीखेंगे how to take screenshot याणि कि इस डिवाइस में screenshot कैसे ले दोस्तो Samsung डिवाइस में तीन अगलियों से screenshot नहीं ले सकते लेकिन screenshot लेने का कही सोरे एड़ंस थरीका दिगे गई है नामबर वान, बॉलूम एंड पावर बटन, जब स्क्रीन सोट लेना है, बॉलूम डाउन बटन और पावर बटन को एक सद प्रेस करके छोड़ दीजिए, स्क्रीन सोट कैप्चर हो जाएगा, यहां पेंसील ऐकन पर टैप करके लाइन डॉर कर सकते हैं, उसे इरियस कर सकते ह सेब कारना ना भूलें, इसके साथ आपको टेक्स्ट रेक्रोनाइज का फीजर्स प्रोवाइड किया है, अगर फोटो में कोई टेक्स्ट रहते हैं, तो उसके उपर टैप एंड होल करके उस टेक्स्ट को कबी कर सकते हैं, दोस्तों अगर आपको लॉंग स्क्रीन सोट चाह नामबर टू, क्वीक पैनेल, दोस्तों उपर से नीचे की और स्वाइब करके क्वीक पैनल ओपेनल करें, क्वीक पैनल से अब कुछ यूसपुल सेडिंग्स को जल्दी अक्सेस कर सकते हैं, एक बास स्वाइब करते ही 6 क्वीक पैनल दिखाई देगा, फिर एक बास के नीचे एडिट में जाईए अब एच्छे टगल से किसी एक को हटना है माइनस पर क्लिक करके किसी एक को रिमूब कर सकते हैं एक बार स्वाइब करने से जो पैनल खुलता है इसमें केवाल आप छे टगल रख सकते हैं आप अब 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 बटन के अंदर टेक स्कीन सोट टो यहां पर आपको नीचे की और एक सेटिंस देखने को मिलेगा एच पैनल अगर यह ओफ किया हुआ है तो इसे टन ओन कर दीजिए इसके बाद एच पैनल में जाई है स्क्रीन सोट फीचरस एड़ करने के लिए पैनल्स पर टैप करना है पैनल्स में केवल एप सिलेट किया ह हुआ है आप इसके साथ स्मार्ट सिलेट को भी एड़ कर लिजिए दोस्तो नेक्स टाइम से एस पैनल ओपन करते ही फर्स्ट एपस आएगा फिर लेफ्ट स्वाइब करते ही स्क्रीन सोल लेने का कहीं सरे सेफ चलाएगा रेक्टेंगल सेफ पे क्लिक करके सेफ इतना ही पो सकते हैं मालो आप कोई ऐसा काम कर रहे हो जो बार बात दूसरे कोई एप या गैलरी में जाके देखना पड़ते हैं वहां से स्क्रीन सोल लेकर उपर पीन कर दीजिए फिर देखना आपका काम बहुत आसान हो जाएगा नमबर फोर एसिस्टेंट मेनू दोस्तो एक क्लिक मे स्क्रीन सोल ले सकते हैं इस हिदेन फिजर्स को अक्टिवेट करने के लिए फोन सेटिंग्स ओपन करके नीचे की और जाईए नेक्स्ट एक्सिविटी पर टैप करना है इसके बाद इंट्रेक्शन एंड डेक्स्टरिटी यहां पर आपको एक सेटिंग्स देखना को मेनु तो सबसे पहले इस पीजर्स को टन ओन कीजिए इसके बाद अलाव करना है देखिए दोस्तों डिस्प्ले के उपर एक फ्लोटिंग आइकन दिखाई दे रहा है आप एसिस्टन मेनु यहां के इसे कास्टमाइज करेंगे सिलेक्ट एसिस्टन मेनु आइटेम यहां स् इस आइकन को होल्ड करके मूब कर सकते हैं इस आइकन को अपने पुजिशन के सबसे सेट कर दीजिए जहां इस आइकन को राखेंगे उस पर टैप करते ही स्क्रीन सट कैप्चर हो जाएगा चाए किसी एप्लिकेशन में हो या ब्राउजर में इसका टांस्प्रेंसी वेलू फूल करके आइकन को हाइट कर दीजिए आप डिस्प्रेक के उपर एज आइकन दिखाए नहीं देगा लेकिन जैसी आप वहां पर टैप करेंगे स्क्रीन सट कैप्चर हो जाएगा दोस्तों स्क्रीन सट फीचर्स के लबा इस मॉडल का कहीं सरे हिदन सेटिंग्स और पॉल ब सेटिंग्स बस्चरारी